प्रदोस्तों जैसे के आप चानते हैं हम इस प्रोग्राम के हर एक एपिसोड में कोई ना कोई नई मैमान से हम मुलाकात करते हैं आपसे भी मिलवाते हैं आज भी ऐसे एक नए मैमान के साथ हम पिर से आपके सामने हाजिर हुए हैं और आज के जो विशेश मेमान हमारे साथ उपस्तित हैं स्टूडियों में वो हैं सुर्जीत कुमार जयानी जी आप पिछले 45 साल से भारतिय जनता पार्टी के साथ जुड़े हुए हैं और अपनी सेवाई दे रहे हैं आप पंजाब में अपनी सेवाई दे चुके हैं तो आए ऐसे मेमान से हम मुलाकात करते हैं उनसे बात्षीत करते हैं नमस्ते सुर्जीत जी बहुत-बहुत स्वागत है आपको हमारे संगस्था में हमारे स्टूडियों में इतने बिजी होने के बावजूद भी आप हमारे सं राइन हो और यहां अंदर जाने से, बैठने से, अपने आप ही में तय्या olsun होता है ति कुछ तागत जो है वह देश के लिए संबाज के लिए काम करती है क्यां तो यहां कि अच्छान नव हुआ का मिरेजबेट देखके और यहां का वातावन देखके और लिएबे के जो काम कर रहे हैं वो स्रानिय है और मेरी दादी जी जूदे वह ते जूड़े जूड़े जी जूड़े मेरे दादी जी बहुत जूड़े हैं और गर्णामदान भी और यहां भी मेरे माधर फादर तो नहीं आये और मैं आज पहली बारी आया हूँ पहली बारी आया हूँ और काफी टैम से आने का बन रहा था कहीं साथ को ने कहा हमारे आज जो लोग जुड़े हुए ना उनने का भी आपको वहाँ चलना है तो जब तक प्रमातमा की इच्छा नहीं होती जब तक कहीं नहीं जाया जाता प्रमातमा की इच्छा हुई तो यहां आने का मोका मिला और देखे बड़ा अच्छा लगा तो आपके दादी जी के समय से ही आप संक्स्था के संदर्फ में हैं मतलब उनके जुड़े हुए थे लग पक जानते थे यहां आना जना थोड़ी देखे अजिशा कर 15 साल करती थे और मिरा गाम कंशे कम अद्धा गाम सस्ता से जुड़ा हुए था और वहां भ्हां बहने जाती थी इरक्शा बंदन को जाती थी वहां रात को सस्वा करती थी कभी सुपह करती थी हमारा हब और अधर का है तो वहां बहनों का ओफिस बने तो आप इतने सालों से एक भारतिय जनता पार्टी जैसे एक दल के साथ अब जूड़े हुए हैं, तो ये पॉलिटिक्स में आने का और अपनी सेवाई देने का ये प्रेड़न आपको कहां से मिली? तो ऐसे था कि मैं तो शिर्फ एक किसान खेतिवाड़ी से समझ रखता था और पंजाब में बहुत अगरवाद था उस तेम मतलब अमर्चंसी भी लगी थी अगरवाद था बड़ी मारकाट और बड़ा महुल था ऐसे जो अटैक हुआ था गुड़ारे पर भी उससे पहले बस तो मुझे फिर फिरोजपुर सीट से पार्लेमेंट का तुनाव पहले नबे में पार्लेमेंट के तुनाव के लिए मुझे उतारा था तो मैं पहले पार्लेमेंट नबे में और एक साल के बाद में फिर एलेक्शन हो गया था पिचानमे में और फिर सानमे मैंने अमेलिया का लड़ा और फिर महारी सरकार भी बनी थे अकाली और बीजेपी की पंजाम में तो उसे मुझे मिनिस्टर बना दिया गया था जी जी तो मैं तीन बार रहा हूं तीन बार ही मिनिस्टर रहा हूं पंदरा साल पंजाम में मिनिस्टर रहा हूं जी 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 आप forest ministry में भी अपनी सेवाई दिये हैं transport ministry में भी दिये हैं health ministry में भी दिये हैं तो उनका जो अनुभव रहा उस ministry में सेवाई देने के और तेश की सेवा करने के वो कैसा रहा बात यह है कि आज के दिन सानकस्तर moral भी डाउन हो रहा है और स्रीरिक तोर्स के अद्मिटो machinery उगा गया और खान पान भी बड़ा हो गया और प्रकर्ती के साथ हमने खिलवाड भी बहुत कर लिया प्रकर्ती के साथ जो खिलवाड किया उसे हमें मानव का जिवन का नुकसान बहुत हो है तो इसके लिए जैसे हमारे संत है संत समाज देजुस में अपने बिर्मकवरी जी ये भी आते हैं बाकि और भी संत है पड़ी कोशिस कर रहे है मतलब लोगों का उद्धान करने के लिए कि लोग अच्छा खाएं अच्छा पिएं नसे से दूर रहें अगर लोगों की सहत बने समाज स्वा में चले देश के परती हो आजकल सब आप देख रहे हो किस तरह व्यवस्ता जो है सानज की भीगडी हुई है पड़ुकी देख रहे हैं वही है भाप और भेटे की नहीं बन रही मतलब क्या है कि अब बहुत कुछ संतों को जैसे अब बिर्मकवरी ये शास्तायन को और जोर लगाना पड़ेगा, और तागत लगाने पड़ेगी मानव सुधार के लिए, तो हमें लग रहा है कि जब ये तागत लगाएंगे, ये काम करेंगे, तो काम अच्छा होगा, आपने तो बहुत कुछ अपने लाइफ में तो समाझ कितना पतन के तरफ जा रहा है, और काफी हद तक गिर भी चुका है, इंसान के अंदर इंसानियत लगबग खतम हो चुकी है, मार का, टीये सब, तो ये जो डाउनफॉल हुआ है, उसको सुधारना चाहिए, सुधारना तो चाहिए, मेरे पर कि जैसे कि बसकी बात हमारे संत जो है, वो तो संस्ताएं जो है लगी है, अब मतलब क्या है कि लोग अच्छी बात जैसे सत्संग है, अब सत्संग सुनने के लिए लोग कम आते हैं, लाए जाते हैं, और अगर ओल्ट फॉल्ट कहीं संगीत चलता हो, तो वहा दिवारों पे भी और कोई किसी सेमय स्वख्यार के लिए जाता है, अच्छी साथ में कम या रहा हो गल्यारर, यह संस्ताइं की मुल्य निश्था समाज बनानेगा मतलब क्या है कि इनके कारण ही रुका पड़े है. जैसे को बाहर आती है ना जी तो अगर पानी को रोख देते हैं तो इन्होंने रोखने का काम किया निवावने तो पूरा वो समाज का इफलेट हो जाता है जी बिलकुर तो एक मोले निष्ठ समाज बनानी के लिए और हमारी भूमिका भी उसमें होनी हमारा योगदान होना चा बनाने को गडिए तो जल्ले हो सकता है थिक है मैं राजनीती पार्ती में हो तो सरकार करें अब बोट की तरफ जादा धृत हो सरकार बढ़े हम एक दूसरे कि बिश्वाटणमने जादा रखते हैं वो करते हैं इसलिए तो हमारा यह पतन हो रहा है जब तुमारी राजनिती एक साफसुत्री हो जाएगी, और हम संस्ताओं के साथ मिलके अगर काम करेंगे, तो लोगों में जाके होगा, तो जसे राजनिती तो दुन मिल जादा यहोगी है. आपको क्या लगता है कि जन जन को बदलने के लिए, मनमस्तिष्क को बदलने के जो कुछ भी विचार चलते हैं, नेगिटिव हो, वेस्ट हो, जो कुछ भी, उसमें एक सुधार लाने के लिए कौन से बातों में हमको ध्याना जाएगी? तो हो रहा है ना, जैसे बरतन है, अब हर एक आदमी को पता है, कि हमें जीने के लिए, तर्की करने के लिए क्या करना चाहिए? सब को पता है, कि हमें अपनी उम्मर लंबी करने है, तो अच्छा खाना खाना चाहिए, सब को पता है, हमें सच बोलना चाहिए, ये नहीं है कि कोई अंजान है, पता हो को ये पितल का बरतन जैसे हह काठ जंगालगती है और उसे बार-बार धोना पड़ता है तो इसलिए हमारी जो समाजीक सहस्ता ही है, जैसी हम इस सहस्ता मेक biography सहनवे, गारीज में बैटे हैं, तो यह साबन का काम करते हैं भार बार धोने से फिर भी कुछ जंग रहे जाता है, फिर भी चमकता है, तो इनको लगाता है यह काम करना पड़ेगा जो कर रहे है कहते हैं कि सच बोलना चाहिए लेकिन आज ये भी सोचते हैं लोग सच्चाई के मार्ग पे चलेंगे तो हम कही नीचे ही नहीं रह जाए हम मतब तरक्की के लिए हमको जूट का मार्ग लेना है ऐसे भी सोचते हैं मतलव हम आते हैं सचंग में जैसे आज भी दी बात कर रहे थे बढ़ी अच्छी परवचन अगराम देखो दार्म को मानते सभी हैं और उस पर अमल तो नहीं करते और जब तक अमल नहीं करेंगे तो हमें क्या फाइदा तो नहीं होने वाड़ा ठीक हमने सचंग सुनी हांजी ह किया और बाहर निकले वोई बात वोई काम तो इसलिए क्या है कि हमें धरम के बत्थ पर तलना पड़ेगा तब तक नहीं चलेगे तो बल्या उड़ेवाड़ा कि धरम का मार्ग अलग है लेकिन ये संस्था जो है आध्यात्मिक संस्था है तो आपको क्या अलगता है मतलब देर्ट गुर्ण में च impressed जेओ जैने हम ठाह्त二 जीवन में हमड्रूण करें तो जीवन में बदलब जरूर आ सकता है भुगानकर ने भी, भुगानद राम ने भी, भुगँान सांकर ने भी , अबरणेश गीता है गूरु नानाखजी है गुरु गरत्शाहहीं है अहारा धर्मजी ने तो इनント कोयसा कुछ गल्ट काम का यह नही है यासमें त। यह लिखा कैंगा आत्मा सो प्रमात्मा जा यह मांनती यह मम प्रँआ हैं थो कैते हैं और हम कहने कुछ कह रहे हैं कुछ का रहे हैं तो ठीक है कि पीटल के ब्रतन में जंगाल। आती है संजुघ old तो लोकिन गश Fr populares वो अतने अंदर द्रम का रस्ता है ना कठिन तो है कठिनी की तरफ को चल के राजी नहीं और पाप का रस्ता है वो असान है तो लोग असान रस्ता चूंते है इसलिए हमारा सब जीवन बेकार और नस्त होता जा रहा है अपना शरीर के लिए अच्छा खाओ अच्छा पियो व्याम करो योगा करो माभाप की सेवा करो मतलब दीन दुखी की सेवा करो यह कहता है हम दूसरी तरफ जो है इजी रस्ते पे जादा जा रहे हैं अप इतने सालों से अपनी सेवाइं जो दे रहे हैं सरकार में रहके या बीज़पी में रहके तो आपको क्या लगता है यह जो एक डाउनफॉल होना शुरू हुआ वो किस वज़े से हुआ इंसानों की जो अधब पतन यह जो होना शुरू हो गया था तो यह क्या लाक ऑफ स्पिरिश्वलिटी या धर्म के प्रति अपने आस्था विश्वास कम ह हो गया है या किसवज़े से हुआ यह है जो हमने लालच के लिए जो एलवड़ किया है प्रकर्ति के साथ जो मियम के इसां जो थो खेतों में धर्खत मतलब पसल के बाद उसे जलाना सुरू कर दिया अपने मित्तर कीड़े जो है वसल लेने के लिए हमने सप्रे सैंТेटिक जैसी सप्रे जो करने लगी इनसान इतना क्लूब बी हो गया तो यह ऐक छीज में हम मिलाविट के लिए दो अपने दो राफ बचने चाहिए तो अगले की क्रोड की ग्यान जाए वो को यहता है दिखो دوائی में بھی ملاوٹ, सपरे بھی ملاوٹ, खात में ملاوٹ, डाल में ملاوٹ अते में ملاوٹ, दूद में ملاوٹ, यह ملاوٹ और इसी सरीर اور ملاوٹ جो कρ रहे हैं, तो यह नहीं नहीं देख रहे हैं, कि तू मلاوٹ کر रहा है तो तेरा परिवार भी यह चीज तो यह समाज सुधार के कारिये में जो बाधाएं जो आती हैं वेगन जो आते हैं तो वो कैसे कैसे आपको करने पड़े किस प्रकार के बाधाएं आते हैं मतलब आप चाहें कुछ एक अच्छा बेल पास कर दें या फिर कुछ ऐसे सर्कुलर चारी कर दें तो वो कई लोग मानते हैं कई लोग नहीं मानते हैं परजात अंतर के अंदर मैंने पहले का आपको बोट राज के लिए हमें ब गड़ बड़ है तो ऐसा नहीं लगता है सरकार को भी कहीं न कहीं यह जो अपने अंदर यह आवरनिस पैदा करने के लिए एक मॉरल साइन्स हो या स्पिरिशुलिटी हो ऐसा कोई एक सब्जेक बच्चों से ही तो वो ग्रोध होना शुरू होता है न तो उनके दिमाक्स में अगर बच्पन से डाल दिया जाए कि मुल्यनिष्ठ समाज बनाने के लिए यह यह चीजों को काम क्रोध लोग मौहंकर का त् मॉइल जो है यह हमारे लिए आने वाली पीड़ी को नश्ट कर रहा हूं मॉबाईल जो है और से हम तर्फटा प्तारे हैं भी हमें से तर्क्यचे मिस यूजो रह रहे हैं बच्चों के पास मॉबाइल पच्छे बाहर नहीं खेल रहे हिं जाई और विष्ट के यंदर खेल रहे हैं। किदो हमें इसए नों Do उसमें कितनी घचित्नी की गतईां को लेकर जगते गल्त भामना उसमें सारी है। अब क्या है वो कुछ देखेगा पता ओ जितने आज समाज के अंदर इस मुबाइल ने और आने वाला टैम हमें ये बंद करना पड़ेगा जब हम बरबाद हो जाएंगे जब इस मुबाइल को बंद करेंगे फिर फाइदा क्या होगा जब सब कुछ उजड़ी जाएगा फिर मुबाइल सबसे ज़्यादा बड़ी सिर दर्दी है हर एक तरह है एक हरे जिखा हम मशीनरी होगा हम अपनी समीधा देख रहे हैं शरीर कर नहीं है हम तो अपना सुक देख रहे हैं तो हमरे जैसे यह फिरिज का पानी पिणा मतलब मिलावटी यह सार चीज़े हैं मतलब खा बच्चे उसमें और चीज देखते हैं जिससे वो सो दरने वाली बात तो है नहीं पर ये चीज कब तक और कैसे कहा जाएगी अपने आप पर समझ नहीं आ रही बच्पन से उनके अंदर वो आवरनेस आजाए कि ये सही है ये गलत है इस मार्क पर हमको नहीं जाना है बात यह ना जी सुख की तरफ ज़्यादा जा रहे है ना जी मैंने ये का अभी धरम का रस्ता कठिन है और सरारत का रस्ता असान है तो कठिन रस्ते में जीवन तो सफल होता है लंबी उम्र भी होती है और आखिर जाके प्रनाम उसका अच्छा है और ये रस्ता तो असान है और इसकी कठिन है और जीवन भी बरबाद है तो शारी बात है अब तो ठीक है हमने तो समने संतों भी छोड़ा उनकी शक्ति के वज़े से आज भी समाज एकदम जिसको कहते पाताल में नहीं चला गया फिर भी कुछ तो रुका पड़ा है तो हमारा योगदान उसमें क्या होना चाहिए हमारा योगदान तो को हम सभी मिलके करें को एक सुर्जी चानी करें उससे तो कोई बात है नि मैं तो कि वेर्तन आत्मा जो है इसको यह मांजने का सफ़ाई का काम संत कर रहे है चल रहा है तो आज तक अगर संत इतनी यह तपश्या ना करते यह डेर ना करते जैसे बिर्मकारिया ऐसे आपड़े जो संत तो परले हो जाती थी थी कश्त है भी ने है ठीक है कष्ट में से निकल आस और उमीद यह भी निकल जाएंगे, ठीक आज नसा कितना हुआ पड़ा है, आज हमारे पंजाब में देखो, राजस्तान में देखो, कहीं मी देखो, कितना नसा हुआ है, कितनी शराब की विक्री कितनी है, नसे की गोली है, यह सफेद चिट्टा जिसको हम कहते है, कितना कर रहे हैं, मर रहे हैं लोग, मरबाद हो रहे हैं, ख़ीक है, अच्छी बात हो जाएं आता हुआ है, अच्छी कुछे दिन आते हैं, तो उसने से आते हैं, काम करना है पड़ता है, सब बभ्रोंज अपक还 एसे माहूल देखने के बाद जब आप इस संगस्था में आए तो कुछ वो डिफरेंस आपको वो फर्क मैसूस हुआ कि यहां का वातावरन यहां के सब कुछ बिलकुल अलग है जब तक अंदर रहेंगे हैं अगर अंदर बाद लेकर बाहर चले जाएं तो ठीक है ससंग सोडत देरा है व्यास पंजाब में मैं वहां गया हूं दो तर्वारी तो 25-25 लाख लोगों का बंडारा होता है और वहां पर देखो कि एक कागज का टुकड़ा भी गंदगी मक्खी भी नहीं मिलेगी तो वहां लोग उस वहां अंदर जाते आस्था में हो जाते हैं उस पर हाँ कर रहे हैं Co अच्छी बात ही बताता हैं सब्त बीट tratar는 है आवास दक नहां जाती है होग नसल आज बहुत अच्छी बात है अगर यह तेरे में हमारी जैसे लोग आते हैं जितने हम आरे हैं और सिर्फ दिखावा ढुर। तो बात यह है कि जब तक हम सुनते हैं तब तक अच्छा लगता है कन्रस फिल होता है लेकिन जब बाहर निकलते हैं फिर पहले वाली जिन्देगी जीने लगते हैं तो कहीं ने कि आपको यह नहीं लगता कि कई वो मानसिक शक्ति की कमी है जो हम सुन रहे हैं वो धारण नहीं कर पा रहे हैं तो इसके लिए कोई कुछ तो ऐसा हम को चाहिए जिससे कि हमारी मानसिक शक्ति जो हो इतना सशक्त हो जाए मन से इतना स्ट्रॉंग हो जाए जिससे कि सुनने के साथ सथ हम धारण भी कर पाए तो उसके लिए आध्यात्मिक्ता आपको नहीं लगता है कि बहुत मदद करते हैं। नहीं तो अन्यहात्मिक्ता मित दो करते हैं। कि करते हैं योगा करें कि अरप से त ergस्कानी करते है योगा कम उच्छे तो योगाने कि χोर्ण चमीन कहा जा झार आजे की अे टार किल शेवा आज designer तो योगां कि तीन जह रुपे देंकर ने जाओं। उस से लिए के गउर कसे गुशने हो अपने सिरीर जा दे लिए t инची तो पोचा भारी ती जूरी जो मआरी न गोडही है जो पे कि हम गन्ना चूप लेते थे शुर्मा डालते थे तो आक ये कमजोर नी होती थी हमें उसी चीज पर आना पड़ेगा अगर अगर उस पर आएगे तो बात है ये जो आज जो है ना जी बनी बड़ाई पकी पकाई चीजे जो है पीजा बर्गर फास्फूद जंक फूद एक तो अगर खाने पीने का हम ध्यान भी दे जैसे कि आप कह रहे हैं तो हम हरबल चीजे ज्यादा लें और ज्यानिक फूद ज्यादा खाएं तो शरीर को तो ठीक कर लें लेकिन मन में जो ज़ बिमारी है अन्मे राम का नाम है इस्वर का नाम है इस्वर को वहरें याद रखो अंकार नहीं आएगा मैं नहीं आएगी तो जीवन सुष्ट बैसी हो जाएगा जो आप से अच्छा काम होता है तो भगवान को को इस्वर ने किया है तो अगर आप इसवर में विश्वास करोगे तो को दिक्कत ने आने बाड़ी है संतोस्ट भी रहोगे टैंसन नहीं होएगी जो ठीक है को नुक्सान हो गया परमातमा जब अच्छा हो गया तो बगवान बिलकुल अपने पर मत कि आप मेडिटिशन करो मेरे किरें चेम मैरे तो परिस्क्रानल लाइव में प्राक्टै्जिक करो maximعتे। तो आप में परिस्नाल लाइव में मैं तो थोड़ा बुस्तों करता हूं। जीज्वि इतना तो कुछ करता हूँ, ठीक अपना काम अपने आप कर लेता हूँ. और आप हमारी संगस्था से जुडएंगे भी और मेडिटीशन भी करेंगे और इतनी अच्छे अच्छी बाते औरों को भी सुनाएंगे, सिखाएंगे ताकि परिवर्तन जो हम चाते हैं लाना वो जल्दी आ जाए। जीवन में हम फॉलू करेंगे तो रहेंगे एकदम फितन फाइन और हम ऐसे ही और भी खास मेहमानों से आपकी मुलाकात करते रहेंगे और ऐसे ही मिलते रहेंगे लेकिन आज दीजी इजाजत, नमस्कार, पुम्शन्ति.